नमस्कार दोस्तों, आप सभी को Diwali की हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों, आज pm modi ने चेतावनी दी है, चेतावनी भारत के लोगों को दी है और कहा है कि बाहरी ताकतें कुछ ऐसी हैं जो भारत को अंदर से खोखला करना चाहती हैं, डिस्टेबलाइज करना चाहती हैं। वो कुछ इस प्रकार से काम कर रही हैं कि भारत के लोगों को तोड़ें और उनके खिलाफ हमको काम करना पड़ेगा। उन्होंने आम लोगों को कहा इस अपने एड्रेस में कि आपको अर्बन नक्सल्स को आइडेंटिफाई करना होगा, इनका पर्दाफाश करना होगा। दोस्तों, इन्होंने जो बात कही है ये एक चिंता वाली स्थिति के तरफ इशारा कर रहा है। क्या भारत के लिए भी कोई बांग्लादेश मॉडल है? क्योंकि बांग्लादेश को भी अगर आप देखें तो अंदर से ही गिराया गया, बाहर से कुछ वैसा कोई फॉरेन इसमें अगर आप देखें तो पावर डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं थी, वहां के अंदर में ही जो रहने वाले लोग थे उनका ही इस्तेमाल किया गया फॉरेन पावर्स के द्वारा। तो कुछ उसी तरफ pm modi भी इशारा कर रहे हैं। तो दोस्तों, आपके लिए आज का बड़ा ही मैं ये डीप डाइव वीडियो बनाया हूं, आप लोग इसको 1.5x 2x अपने अनुसार जैसे आप देखना चाहें उस पर देखें, क्योंकि ये वीडियो बड़े ही डिटेल में विद सीआईए एविडेंस, उनका काफी ज्यादा अगर आप देखें तो डॉक्यूमेंट्स जो पब्लिक है उन सब के साथ आपको मैं बहुत सारी बात बताने वाला हूं। वैसे ही नोबेल पीस प्राइज जो दिया जाता है वो कैसे मिलता है, रेमन मैग्सेसे अवार्ड के बारे में सीआईए के डॉक्यूमेंट्स क्या कहते हैं, बहुत सारी चीजें हैं जो आपके लिए मैं यहाँ पर लेकर के आया हूं। तो बहुत जरूरी है कि हम जाने फॉरेन पावर्स कैसे काम करते हैं, कैसे वो एसेट्स क्रिएट करते हैं अलग-अलग देशों में, जिनके द्वारा ये सारी चीजें करवाई जाती हैं, देश को डिस्टेबल किया जाता है। तो बड़ा ही डीप डाइव वीडियो है, उम्मीद करता हूं आप इसको पसंद करेंगे, तो लाइक जरूर कीजिएगा। दरअसल दोस्तों, आज 31 अक्टूबर को सरदार वल्लभ भाई पटेल की आज वन फिफ्टियथ बर्थ एनिवर्सरी थी और इसी में pm modi यहां पर rashtriya ekta diwas या नेशनल यूनिटी डे सेलिब्रेट कर रहे थे। लेकिन ये स्पेशल था क्योंकि वन फिफ्टियथ बर्थ एनिवर्सरी थी। इसमें इन्होंने अर्बन नक्सल्स के बारे में चर्चा की है। कहा pm modi ने कि इनसे बच के रहना आवश्यक है, ये देश को डिस्टेबलाइज करना चाह रहे हैं और कहीं ना कहीं ये विदेशी ताकतों के साथ मिले हुए हैं। दरअसल दोस्तों, pm modi ने अपने आज के एड्रेस में पहले तो वन नेशन वन इलेक्शन की बात की, यूनिफॉर्म सिविल कोड के ऊपर बात किया, फिर इन्होंने कहा कि कुछ ताकतें ऐसी हैं जो कि डिवाइसिव फोर्स यानी तोड़ने वाली शक्तियां हैं जो भारत को डिस्टेबलाइज करना चाह रही हैं, वो उनको देखा नहीं जा रहा कि भारत तरक्की करे। यहां पे दोस्तों उन्होंने कहा कि कुछ ऐसी ताकतें हैं जो बाहर से इनको सपोर्ट देती हैं, जो भारत को डिस्टेबलाइज कर रही हैं, भारत को एनार्की की ओर, जैसे बांग्लादेश में हुआ कुछ उस ओर हमें भी भेजने का प्रयास किया जा रहा है। ये देश को तोड़ना चाहते हैं कास्ट लाइंस पे और अलग-अलग तरीकों से, लेकिन कहीं ना कहीं हमको इसके खिलाफ काम करना होगा। हम नक्सल को आज जंगल से तो खदेड़ रहे हैं, लेकिन ये शहर में आके अपना वापस से फन विकराल रूप में बड़ा करते हुए देख रहे हैं। यहीं पर दोस्तों अगर आप देखें तो उन्होंने कहा कि हमें अर्बन नक्सल्स को आइडेंटिफाई करना होगा और उनको अनमास्क करना होगा।
देखिए दोस्तों, इनका जो कहना है यहाँ पे बड़ा सही है। अगर आप देखें तो नक्सलिज्म को हमने काफी हद तक कमजोर कर दिया है। आप देख सकते हैं 2010 में नक्सल 107 डिस्ट्रिक्ट्स में एक्टिव थे, 2024 आते आते ये घट के 42 हो गया है। टारगेट है मार्च 2026 तक अमित शाह जी ने कहा है कि हम खत्म कर देंगे नक्सल्स को। लेकिन दोस्तों अर्बन नक्सल राइज कर रहा है। अगर आप देखें तो ये टर्म कहां से आया, सबसे पहले तो जानना होगा अर्बन नक्सल का। जैसा आप यहाँ पे अखबार में देख सकते हैं, ये जो कटिंग है ये बता रहा है urban Naxals more dangerous than guerrilla army, UPA ने कहा था 2013 में। यानी कि दोस्तों ये 2013 में कॉइन किया गया टर्म है, जो कि उस वक्त पीएम मनमोहन सिंह जी की सरकार थी, उन्हों उनके ही द्वारा, उन्हीं के सरकार के, उन्हीं के टेन्योर में ये टर्म कॉइन किया गया था। हालांकि आप देखें तो इस टर्म को मेन स्ट्रीम करने वाले फिल्म मेकर विवेक अग्निहोत्री जी हैं। दोस्तों यहाँ पे अर्बन नक्सलिज्म क्या होता है, तो उन्होंने जो डिफाइन किया है, जिन्होंने इसको मेन स्ट्रीम किया है, कि ये हुआ आइडियोलॉजिकल लॉजिस्टिकल सपोर्ट देना नक्सलाइट मूवमेंट को। किसके द्वारा? शहर में रहने वाले एकेडेमिया, मीडिया, सिविल सोसाइटी, इन सब से संलग्न कुछ आर्म चेयर इंटेलेक्चुअल्स होते हैं, उनके द्वारा इन लोगों को सपोर्ट किया जाता है, नक्सल आइडियोलॉजी को, नक्सल मूवमेंट को, युवाओं को बरगलाया जाता है, पब्लिक ओपिनियन इन्फ्लुएंस किया जाता है और देश में अनरेस्ट पैदा किया जाता है सोशल जस्टिस ह्यूमन राइट्स के नाम पर। इन्हीं को उन्होंने कहा था अर्बन नक्सल। दोस्तों यहाँ पे अर्बन नक्सलिज्म ऑफ लेट दोस्तों काफी ब्रॉडन कर दिया गया है। इसका डेफिनेशन हो जाता है कि वो सभी लोग जो कि, अब देखिए ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट डेफिनेशन है नहीं, लेकिन जो मीडिया में माना जाता है वो ये है, वो सभी लोग जो डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स को ऑब्स्ट्रक्ट करते हैं, जैसे कहीं पे डैम बन रहा है तो उसके खिलाफ धरना देंगे, न्यूक्लियर एनर्जी प्रोजेक्ट हो रही है तो उसको आगे बढ़ने नहीं देंगे, ऑन ग्राउंड धरना देंगे, नहीं तो कोर्ट में जाके पीआईएल करके उसको अटका के रखेंगे सालों साल सालों साल। और इसके साथ साथ अगर आप देखें तो कंट्री के एजुकेशन सिस्टम को इंटरफेयर करेंगे, मार्क्सिस्ट आइडियोलॉजी इसमें घुसाई जाती है, जिसके द्वारा जो युवा पीढ़ी इन किताबों को पढ़ती है वो कहीं ना कहीं अपने पास्ट से, अपने अतीत से अभिज्ञ रह जाते हैं। और भी बाकी चीजें इसके लिए कही जाती है। लेकिन ये आया कहां से है? देखिए दोस्तों, एक माओइस्ट स्ट्रेटेजी हमें पता चली जब डॉक्यूमेंट सीपीआई माओइस्ट का अर्बन पर्सपेक्टिव सामने आया। इसकी अगर आप बात करें तो इसमें साफ साफ लिखा है कि देखिए फोकस होना चाहिए हमारा वर्किंग क्लास को ऑर्गेनाइज करने में, वही रिवॉल्यूशन को लीडरशिप प्रदान कर सकते हैं। और इसीलिए कहा सबसे इंपॉर्टेंट काम है शहर में जाओ और लोगों को अपने साथ जोड़ो, प्रोलेटेरिएट को। अब छोड़ दीजिए ये टर्म, आपको मैं सिंपल करके समझाता हूं ये क्या कहना चाह रहे हैं। ये कहना चाह रहे हैं कि जो माओइस्ट ऑर्गेनाइजेशन अर्बन एरियाज में काम कर रहे हैं उनका फोकस होना चाहिए कि वहां पे मासेस को अपनी ओर लेकर के आए।
वर्किंग क्लास वर्कर्स जो हैं उनको लाएं, स्टूडेंट्स को लाएं यूनिवर्सिटीज़ में, मिडिल क्लास एम्प्लॉयज़ को लाएं, वैसे ही इंटेलेक्चुअल्स को लाएं जो यूनिवर्सिटीज़ में, एनजीओज में काम कर रहे हैं, विमेन एक्टिविस्ट हैं उनको लाया जाए और उनको अपने साथ जोड़ा जाए। अब यहाँ तक तो दोस्तों सब कुछ हो सकता है, डेमोक्रेसी में भी कोई समस्या नहीं है, लेकिन इसमें इसके एंड में आता है मिलिट्री स्ट्रेटेजी। वो क्या कहता है कि आप स्टार्टिंग में तो गांव में अपना बेस बनाइए, गांव से खदेड़ा जाएगा तो जंगल चले जाइए, लेकिन आपका बेस होना चाहिए गांव में। क्यों? क्योंकि गांव में अगर आप देखें तो ऑलरेडी सरकार का इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत कम है। आप अगर शहर में, किसी बड़े शहर में रह रहे हैं, पांच मिनट सड़क पे निकलिए, आपको एक पुलिस की गाड़ी आते जाते दिख जाएगी। गांव में आप घंटों घंटों घूम लीजिए, नहीं दिखता। वैसे ही आपको अगर गांव में रह रहे हैं तो कहीं से भी एक पोस्ट ऑफिस भी ढूंढना है, हालांकि ऑफ लेट बढ़ गया है लेकिन फिर भी काफी दूर है। शहर में आपको सब कुछ पास में ही मिलता है, तो सारे इंफ्रास्ट्रक्चर एम्यूनिटीज पास में अवेलेबल होते हैं। तो गांव में क्योंकि ऑलरेडी ये सारी एम्यूनिटीज कम होती हैं तो लोगों को बरगलाना आसान है। इसके सिवा वहां पे जो सरकार है उसकी अगर आप बात करें तो उसका उनकी मजबूत स्थिति भी नहीं है, तो आप गांव में रहिए, लेकिन वहां पे जब मजबूत हो जाएंगे तब माओइस्ट स्ट्रेटेजी कहती है कि आप शहरों की ओर मूव कीजिए। ये जब आप कैप्चर कर लेंगे तो सरकारें गिर जाएंगी, ये कहते हैं। आप देख लीजिए यही हुआ था। अगर आप देखें अर्बन रिवॉल्यूशन ने ही शेख हसीना गवर्नमेंट को गिराया, टॉपल किया। ढाका में क्या हुआ था, माओइस्ट स्ट्रेटेजी यही थी ना। स्टार्टिंग में अगर आप देखें तो क्या हुआ, जो इसी प्रकार के लोग थे जो कि अगर आप इनकी बात कर लें, आप मोहम्मद यूनुस की बात करें, उनको शेख हसीना ने ही जेल भिजवाया था। वो उनके लिए उनके कनोटेशन में एक अर्बन नक्सली थे, लेकिन फिर क्या हुआ, वही आके उनकी सरकार को गिरा दिए। यहां पे आप देखिए सेम स्ट्रेटेजी है बांग्लादेश में भी जो फॉलो की गई। अगर आप देखें तो यूनिवर्सिटीज, उनके सो कॉल्ड इंटेलेक्चुअल प्रोफेसर्स को पकड़ा गया, वैसे ही वहां के स्टूडेंट्स को बरगलाया गया और उन सबसे ये करवाया गया। तो क्लियरली अर्बन नक्सल वाली स्ट्रेटेजी ने काम किया है। क्या भारत में ये हो सकता है? दोस्तों दिल्ली में भी काफी अर्बन रिवॉल्यूशन हुए हैं। आप देख लीजिए एनटीसीए प्रोटेस्ट शाहीन बाग में हुआ था, जो कि पीएफआई का बेस था। पीएफआई ने ही सीएए के अगर आप देखें तो इन प्रोटेस्ट को फंड किया था, ईडी का कहना है। एनआरसी प्रोटेस्ट, सीएए प्रोटेस्ट पीएफआई ने फंड किया था, और पीएफआई अगर आप देखें तो with along with eight front organisations later on इसको बैन किया गया है कि बाहर से गलत तरीके से पैसे लेकर के आ रहा है। ये अगर आप देखें तो एक बैंड ऑर्गेनाइजेशन है। अब तो ये कैसे काम कर रही थी, तो clearly Delhi was the target. इसके बाद वापस हुआ है, दिल्ली को फिर टारगेट बनाया गया था। आपने देखा फार्मर्स प्रोटेस्ट, इसमें कैसे बाहर से पैसा पंप इन किया गया, चमचमाते नए नए ट्रैक्टर लेके कैसे लोग आते जा रहे थे। तो क्लियरली इसमें भी बाहर से कैसे ट्रूडो सामने से आके सपोर्ट कर रहा है। वैसे ही आप देखें तो शायद रिहाना थी, वो भी आके सपोर्ट कर रही थी। तो कैसे ये सब हो रहा था? Clearly foreign power was involved. Foreign player हमेशा इन्वॉल्व होता है दोस्तों, किसी को देखा नहीं जाता कि आपका देश तेजी से आगे बढ़े। दुनिया 2% पे ग्रो कर रही है, डेवलप्ड इकोनॉमी 3% पे भी ग्रो नहीं कर पा रही है और आप 8% पे ग्रो करें, ये किसी को नहीं देखा जाएगा कि हम पीछे रह जाएं, तुम आगे बढ़ जाओ, कल को आके 10 साल बाद हमको चैलेंज करोगे। मत भूलिए, है ना, रूल ऑफ 72 होता है। अगर आप 9% पे ग्रो करते हैं यानी 72 बाई 9 विच इज 8, आप 8 साल में अपनी अर्थव्यवस्था डबल करेंगे। 72 by 9 is equal to 8, 8 years में कंपाउंड इंटरेस्ट डबल होने वाला है। आज अगर आप 4 ट्रिलियन है तो 8 साल बाद आप 8 ट्रिलियन होंगे और उसके 8 साल बाद आप 16 ट्रिलियन की इकोनॉमी होंगे। तो आप बहुत जल्दी ही इनको कहीं ना कहीं पछाड़ सकते हैं, इनके मन में यह डर हमेशा रहता है। दोस्तों आप देख सकते हैं इन लोगों ने एक वेब ऑफ इंस्टीट्यूशंस बना रखा है, नेशनल एंडोमेंट फॉर डेमोक्रेसी, शायद आपने नाम सुना होगा। दोस्तों इसको कुछ मीडिया में सेकंड सीआईए बुलाया जाता है। ये देख लीजिए, दी टाइम्स का ये न्यूज है। इसमें क्या हुआ था, एक एनईडी के ही नेशनल एंडोमेंट फॉर डेमोक्रेसी, जिसको यूएस कांग्रेस फंड करती है, उसी के एक ऑफिशियल ने, सीनियर ऑफिशियल ने साफ साफ कहा था कि देखिए हम तो रशिया में प्रो डेमोक्रेसी मूवमेंट्स को फंड करते हैं, सपोर्ट करते हैं और उसके लिए पैसे भी देते हैं। दोस्तों इस प्रकार से दे आर ओपनली वर्किंग। आप रेमन मैग्सेसे अवार्ड के बारे में सुने होंगे। रेमन मैग्सेसे अवार्ड दोस्तों सी फिलीपींस के ही प्रेसिडेंट के नाम पे है, उनको सीआईए ने ही ग्रूम किया था। मैं ये नहीं कह रहा कि जिनको भी रेमन मैग्सेसे अवार्ड मिला है वो सभी के सभी दोषी हैं, बिल्कुल भी नहीं। अगर वैसा होता तो सरकार बैन कर देती, लेकिन डेफिनेटली इसको एक तरीके से सीआईए ने टाइम एंड अगेन इस्तेमाल भी किया है। आप देख सकते हैं यहाँ पे सीआईए का ये लीक्ड डॉक्यूमेंट, लीक डॉक्यूमेंट क्या पब्लिकली किया हुआ डॉक्यूमेंट है, सैनिटाइज्ड कॉपी है जो टाइम के साथ इनको निकालना पड़ता है। इसमें इन्होंने साफ-साफ लिखा है कि देखिए मैग्सेसे मेमोरियल से हमारी बात हुई थी और उसमें नेशनल रॉकफेलर को हमने, नेल्सन रॉकफेलर को हमने इन्फॉर्म किया कि जो काम सीआईए लॉन्ग टर्म के तक करना चाह रही है डायरेक्टली नहीं कर पाती, उसमें ज़रूरी है कि आप हमारे साथ इनके द्वारा रॉकफेलर फाउंडेशन, फोर्ड फाउंडेशन के द्वारा करवाएं। और इसके लिए आप देख सकते हैं कि कैसे रेमन मैग्सेसे अवार्ड का इसमें क्या रोल हो सकता है, ये सारी बातें इसमें की जा रही हैं। Ford Foundation cultural exchange programme for Poland है कि कैसे फोर्ड फाउंडेशन अपना प्लान करेगा ताकि कल्चरल एक्सचेंज पोलैंड में हो, ताकि वो अपने अमेरिकन इंटरेस्ट को साधा जाया जा सके। तो ये सारी बातें यहाँ पे आपको देखने मिल रही हैं, ये सीआईए का ही डॉक्यूमेंट है। तो अब अगेन मैं इसका मतलब ये नहीं है कि जिनको भी रेमन मैग्सेसे मिला है वो सभी के सभी दोषी हैं, लेकिन यहाँ पे these are the tools which they have utilised in the past.
अब दोस्तों यहाँ पे चार प्रकार के एसेट होते हैं जो फॉरेन एजेंसीज अक्सर यहाँ पे हायर करती हैं। देखिए वो देखना चाहते हैं कि सबसे पहले वो लोग होते हैं जो विलिंगली वर्क करते हैं, वो स्वयं अपनी आइडियोलॉजी से इतने रेडिकलाइज हो चुके हैं कि वो देश के खिलाफ जाने के लिए फॉरेन पार्टिसिपेंट्स के साथ काम करने को तैयार हैं। दूसरा अर्बन नक्सल कौन हो सकता है? ये वो होते हैं जो पैसों के लिए काम करते हैं। तीसरे वो जिनको ब्लैकमेल किया जाता है। चौथे वो होते हैं जो रियलाइज ही नहीं करते। स्टूडेंट्स की बात कर लें, अगर आप देखें तो बांग्लादेश में ढाका प्रोटेस्ट के बाद कई स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो कह रहे हैं ये क्या हो गया, ये उम्मीद नहीं थी कि इस प्रकार से अब बांग्लादेश की सरकार बन जाएगी। वो रियलाइज ही नहीं किए, अननोइंगली उन्होंने काम किया। दोस्तों इनको एक बार आइडेंटिफाई करने के बाद ग्रूम किया जाता है, फॉरेन इंटेलिजेंसीज आती है, ग्रूम करती है, इनको पब्लिक फिगर बनाया जाता है। अब कैसे बनेंगे पब्लिक फिगर, आपके सामने है, इस प्रकार से अवार्ड दिया जाए। वैसे ही आप देखें तो इनको सेलिब्रिटीज हैं तो इनके विदेश में शोज रन करवाए जाते हैं, है ना। रातों रात आप देखें तो कनाडा के जो पॉप चार्ट्स हैं उसमें नंबर वन पे आ जाएंगे, कोई कोई यूएस में आने लग जाएंगे। वैसे ही आप देखें तो जर्नलिस्ट हो सकते हैं, स्टार जर्नलिस्ट अचानक से बन जाएं, उनके स्टार एक्टर हैं तो स्टार एक्टर हो जाएं। कैसे बनते हैं? इनको अलग अलग एनजीओज हैं इन्हीं के पेरोल में, इनके द्वारा इनको अगर आप देखें तो अवार्ड्स वगैरह मिलवा दिया दिलवा दिया जाता है और इस प्रकार से ये रातों रात सेलिब्रिटी हो जाते हैं। इनका जो सोशल मीडिया है, क्योंकि सोशल मीडिया भी इन्हीं के द्वारा कंट्रोल्ड है, तो वो अचानक से इनके रीच सोशल मीडिया में बढ़ाने लग जाएगा, उनका फॉलोअर्स बढ़ने लग जाएंगे और इस प्रकार से इनको स्टार बनाया जाता है। स्टार बना के क्या करेंगे, बड़ा क्लियर है। देखिए जो भी देश ने इनको हायर किया है, मोस्ट ऑफ द टाइम आपको मालूम है वो कौन सा देश है, वो अपने इन्फ्लुएंस ऑपरेशंस को बढ़ाने के लिए इनको इस्तेमाल करता है। अब अलग-अलग तरीके से कर सकता है। मान लीजिए इंडिया, जैसे तमिलनाडु में एक न्यूक्लियर पावर प्लांट इंडिया ने बनाया था with help of Russia, Russian cooperation के साथ। क्या किया जाता है उस केस में, अगर सामने वाला देश कोई है तो वो क्या कर सकता है कि जितने भी अपने ह्यूमन एसेट्स वहां पे मौजूद हैं, लोकल एनजीओज है जो वहां पे मौजूद हैं, उनको पैसा दिया जाता था, उनको बोलेगा कि जाओ जाके ऑन साइट जाओ, जाके प्रोटेस्ट करो। उनके पे रोल्स में देश में जितने भी लॉयर्स हैं उनको बोला जाएगा तुम पीआईएल फाइल करो। वैसे ही ऐसा भी हो सकता है कुछ नेचुरली भी करें, लेकिन ये भी होता है। जर्नलिस्ट हैं, उनको कहा जाता है ये न्यूज इस तरीके से ही आपको छापना है, ऊपर से कॉल आता रहता है और इसके द्वारा फॉरेन कंट्री का जो एजेंडा है जैसा सूट होता है वैसे ये सारी चीजें चलाई जाती हैं। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे तमिलनाडु की ही बात करते हैं, न्यूक्लियर पावर प्लांट की ही बात कर रहे थे, तो Kudankulam nuclear power plant, 18 anti nuclear protesters Tamil Nadu में 7 इयर्स इन जेल अगर आप देखें तो इनको सेंटेंस किया गया। यहाँ पे दोस्तों तमिलनाडु गवर्नर आर एन रवि जी ने कहा था कुडनकुलम स्टरलाइट प्रोटेस्ट के बारे में कहा था कि इनमें फॉरेन हैंड था। हालांकि उसके बाद अगर आप देखें तो इनको लीगल नोटिस भी भेजा गया, तो मैं दोनों साइड आपको इसलिए बता दे रहा हूं। वैसे ही आप देखिए कुडनकुलम प्रोटेस्ट में ग्रीन पीस का जो रोल था तो गवर्नमेंट ने उनका S C R A licence ही कैंसिल कर दिया था। वैसे ही आप देखिए फॉरेन फंडेड एनजीओज ये डेवलपमेंट स्टॉल कर रहे हैं, ऐसा आईबी रिपोर्ट आया था। रॉकफेलर फाउंडेशन, रॉकफेलर फंड, ये देखिए रॉकफेलर फंड वही है, आपको मालूम अभी मैंने बताया था। इन्होंने एंटी माइनिंग स्टेयर क्रिएट किया भारत में, ऐसा federation of Indian mineral industries का कहना है। दोस्तों अलग अलग तरीकों से काम किया जाता है। बांग्लादेश की बात कर लीजिए ना, पहला यूरेनियम शिपमेंट रशिया से आया Moscow built nuclear power plant के लिए। यूएस को लगा कि ये बहुत ज्यादा हो गया, आती हो गई। उस टाइम यूएस ने कहा बांग्लादेश में चुनाव फ्री एंड फेयर नहीं थे। यूएन भी साथ आता है यूएस के, यूएस जो करता है यूएन उससे दूर नहीं रह पाता। यूएन ने भी कहा हाँ जी कंसर्न है वायलेंस के ऊपर, इरेगुलरिटीज के ऊपर, और अब तो सरकार ही गिरा दी गई। दोस्तों बड़ा सिंपल मॉडस ऑपरेंडाई है, अगर आप इनके ऊपर एक्शन लेते हैं तो आपके ऊपर प्रेशर बनाया जाएगा, क्योंकि ये उनके एसेट्स हैं। मत भूलिए उनके ऊपर किसी विदेशी देश ने काफी खर्चा किया है। एग्जाम्पल के लिए मोहम्मद यूनुस ले लीजिए। मोहम्मद यूनुस को शेख हसीना जी ने जेल में डाला था, तब तक उनको नोबेल पीस प्राइज मिल चुका था, काफी खर्चा हो चुका था। और उसके बाद क्या होता है, जैसे ही इनको जेल डाला जाता है, इनके खिलाफ इंटरनेशनल मीडिया में हाहाकार मचना शुरू हो जाता है। वैसे ही जितने भी लोगों को नोबेल पीस प्राइज मिला है वो भी लिखना शुरू कर देते कि इनको बाहर निकालो। अब दोस्तों नोबेल प्राइज भी अनफॉर्चुनेटली ऑफ लेट पॉलिटिसाइज्ड है। नोबेल पीस प्राइज विनर्स का डीप सीआईए टाइज है, आप जाके देख लीजिए, कोवर्ट एक्शन मैगजीन का ये आर्टिकल है, उसमें वो क्या कह रहे हैं आपको मैं बता दूंगा। यहाँ पे दोस्तों इसके सिवा देखिए डॉक्टर जिवागो, दोस्तों ये नोबेल प्राइज इन लिटरेचर इनको मिला था। अगर आप देखें तो पैस्टरनैक ऑथर थे डॉक्टर जिवागो के, ये किताब रशियन रिवॉल्यूशन 1905 पे बेस्ड थी, इसको सोवियत यूनियन में बैन कर दिया गया था। इसकी एक कॉपी कहीं यूरोप जाती है और वहां से पब्लिक में आती है, और क्योंकि ये सोवियत यूनियन ने बैंड था, कहीं ना कहीं सोवियत सरकार को लगता था कि ये उनको कमजोर कर सकता है, तो ये किताब बैंड थी, लेकिन इसी को जानबूझ के Nobel peace prize, Nobel Nobel prize in literature दिलवाया जाता है ताकि सोवियत यूनियन में सब इसको पढ़ सकें। तो इस प्रकार से अगर आप देखें तो नोबेल प्राइज इज वेपनाइज्ड। आप देख लीजिए ऑफ लेट जो नोबेल पीस प्राइज दिए गए हैं 2024 कहा जा रहा था मीडिया में it was an exception, finally एक non political Nobel peace prize दिया गया। अदरवाइज आप देखिए क्या हुआ है, 2021 में मरिया रिसा को दिया गया फिलीपींस की, क्यों? क्योंकि ये ड्यूटर्टी के खिलाफ हाथ धोके पड़ी थी ये पत्रकार। ड्यूटर्टी कौन है? फिलीपींस के, जो अगर आप देखें तो अमेरिका के खिलाफ या फिर स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी फॉलो करने वाले फिलीपींस के लीडर थे। वैसे ही दिमित्री मुराटोव रशिया के, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को सेफगार्ड किया पुतिन के खिलाफ बोल के, इनको दिया गया। 2022 में वैसे ही बेलारूस के लुकाशेंको के खिलाफ बोलने वाले को दिया गया। वैसे ही वैसे ही आप देखें तो रशियन मेमोरियल यूक्रेन के सेंटर फॉर सिविल लिबर्टीज को दिया गया, क्योंकि outstanding efforts to document war crime इन्होंने किया, अगेन एंटी पुतिन। वैसे ही आप देखिए ईरान में नरगिस मोहम्मदी, उनको दिया गया क्योंकि ये ईरान की सरकार के खिलाफ आवाज उठाई। तो क्लियरली उन्हीं को नोबेल पीस प्राइज दिया जाता है जो कि एंटी वेस्ट होते हैं। अगर आप एडवर्ड स्नोडन हैं तो आप कितना ही महान काम क्यों ना कर दें, जूलियस असांज ही क्यों ना हो, आपको कभी नोबेल पीस प्राइज नहीं मिलेगा, जबकि उनके काम का इम्पैक्ट तो पूरी दुनिया पे पड़ा। अमेरिका किस प्रकार से ऑपरेट करता था with respect to data privacy दुनिया को पता चला, लेकिन no Nobel peace prize then. दोस्तों यहाँ पे आपको जानना होगा, आप देख लीजिए भारत में भी अभी रिसेंटली अरुंधति रॉय जी हैं, उनके खिलाफ general lieutenant general V K Saxena ji ने कहा कि इनके खिलाफ यूआपा के अंदर प्रोसिक्यूशन हो सकता है, हुआ नहीं, हो सकता है, ये अलाउ कर दिया, सैंक्शन दे दिया। यूएन ह्यूमन राइट्स ऑफिस सामने आ गई, कह रही है कि इनके खिलाफ केसेस गिराए जाएं, कश्मीर के खिलाफ इन्होंने जो कहा है वो सारे केसेस हटाए जाएं। क्यों? रूल ऑफ लॉ तो सबसे फंडामेंटल अगर आप देखें तो डेमोक्रेसी में होता है, क्यों केसेस हटवा दिए जाए, इनके साथ क्यों एक अलग ट्रीटमेंट हो? तो ये कोई नहीं बताता। बहुत ज़रूरी है हम समझें इन आयामों को, तभी हम बेहतर समझ पाएंगे क्या हो रहा है देश में। सवाल उठता है आज भारत को सबसे बड़ा चैलेंज क्या है? क्या भारत की अर्थव्यवस्था है? देखिए दोस्तों, जहां तक बात है अर्थव्यवस्था की, तो वो तो हम ग्रो कर रहे हैं, हमने कुछ स्ट्रक्चरल चेंजेस किए हैं, आने वाले चार पाँच साल हम ग्रो करने वाले हैं। सबसे बड़ा चैलेंज इस वक्त आपको क्या लगता है क्या है? कमेंट में अब अवश्य बताइएगा। दोस्तों आज आखिरी दिन है, आप देख सकते हैं Diwali में आपके लिए आज आखिरी दिन है स्पिन दी व्हील का, तो स्पिन दी व्हील कंटेस्ट आज के बाद खत्म हो जाएगा। तो देख लीजिए आपकी किस्मत में क्या है, नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, जाके जरा व्हील घुमाएं और देखिए आपको क्या मिल रहा है। दोस्तों एक्सबॉक्स हो सकता है, स्मार्ट वॉच हो सकता है, unacademy मर्चेंडाइज हो सकता है, आईफोन हो सकता है, मैकबुक हो सकता है, क्या मिल रहा है जरा देखें। दोस्तों इसके सिवा upsc, आईएएस, आईपीएस बैचेस हमारे स्टार्ट हो चुके हैं। लिबर्टी बैच है, आरंभ बैच है, शिखर बैच है, इनका आप फायदा उठाएं। कुछ इंग्लिश में, इंग्लिश में, हिंदी में, सारे माध्यम में आपको हम प्रोवाइड कर रहे हैं। Use the code K C one zero four maximum discount. इसके सिवा आगाज बैच है, जिसके अंतर्गत अर्ली एनसीईआरटी हमारा फोकस है, स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन आपको देने के लिए। बाकी रिपीटर्स बैच है, एडवांस लेवल ऑफ प्रिपरेशन इसमें हम करवाने वाले हैं। बाकी दोस्तों current affairs का कोर्स है, हफ्ते भर का current affairs बस दो दिन में कवर किया जाता है, तो आप निश्चिंत होकर हमारे साथ जुड़ सकते हैं। Use the code K C one zero for maximum discount.